हेलो फ्रेंड मैं विकास स्वागत करता हूँ आप सभी के मेरे चैनल हेल्पिंग हैं फॉरेवर पर दोस्तों सी कोस्ट सिपिंग सर्विस इस लिम्टेट ये कंपनी जो है राइट इसू ला रहे है अपने धारक के लिए तो चलिए इस राइट इसू के बारे में आपको जो ह 12,12,000 रुपे का जो है लगबखी राइट इसू होगा अब देखें कि इसमें राइट रेसो या फिर एंटाइटलमेंट रेसो क्या रखा गया है तो 3-5 का है इसका मतलब कि रिकॉर्ड देट तक जो भी शेयर धारक इसके शेयर होल्ड करेंगे उनको हर 5 शेयर पर 3 इसके लिए जो प्राइज रखा है वो रखा है 2 रुपे 40 पैसे का तो जो भी शेयर धारक एप्लाई करेंगे इस राइट इन राइट सेयर के लिए उन्हें 2 रुपे 40 पैसे पर राइट सेयर का जो है भुक्तान करना पड़ेगा at the time of application अब यहां पर देखते हैं कि इसके जो रिकॉर्ड डेट क्या रखी गई है तो रिकॉर्ड डेट जो रखी गई है वो रखी गई है 13 जुलाई 2000 टेश की और यह स्टॉक जो एक्स राइट होगा वो भी 13 जुलाई 2000 टेश को होगा इसका मतलब 13 जुलाई से पहले अगर आप इसके खरीद लेते हैं या अभी भ खरीदा हुआ है और record date टक hold करेंगे तो आप जो है इस right issue के लिए eligible रहेंगे अगर हम देखें तो stock का जो current market price है भी 4 रूपे 3 पैसे पर trade कर रहा है अब क्योंकि 13 जुलाई इसकी x right date भी है तो इसका जो price है as per right ratio आपको जो है 13 तारिक को adjust होते देखने को मिलेगा देखें कि issue open कब होगा यह तो issue open होगा 21 जुलाई 2023 को और यह close होगा 31 31 जुलाई 2023 को अब देखें कि इस right issue के पहले company के कितने share जो है outstanding है market में यानि कि कितने equity share already outstanding है तो यह है 33 करोड 66 लाग 75 हजार share जो कि prior to this right issue outstanding है अब देखें कि post right issue अगर हम मान के चलते हैं कि यह जो right issue है 100% subscribe होता है तो इस right issue के बाद यहाँ पर जो total outstanding share हो जाएंगे वो हो जाएंगे 53 करोड 86 लाग 80 हजार share जो है वो total outstanding हो जाएंगे market में तो यहाँ पर जब यह right issue open होगा तो हम इस पर प्रिसे चर्चा करेंगे क्योंकि अभी stock का price 4 रूपे 3 पैसे का चल रहा है तो अगर हम issue price से current market price को देखें तो यहाँ अभी जो है 1 रूपे 63 पैसे का discount म मिल रहा है stock में जो है बढ़त के साथ last trading session में closing दी थी और क्योंकि जो है यहाँ पर कोशिश की जाएगी कि इसके जो है stock का price issue price के लगभव ऊपर रखा जाए तो हमको हो सकता है कि अगले कुछ trading session में यह up trend में देखने को मिल सकता है तो जब issue open होगा तो अब इस right issue पर एक ब